हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और न्यू व्लॉग में। तो आज मैं बहुत दिनों बाद व्लॉग बना रहा हूँ और आज मैं आया हूँ एक ख़ास जगह जो कि प्लान नहीं था लेकिन हो गया अचानक से। तो मैं आया हूँ चंदन मंदन, जो यहाँ का फेमस है। तो आज मैं जा रहा हूँ उधर ही। आज अचानक प्लान हुआ तो मैं अभी पहुँच भी चुका हूँ चंदन मंदन पहाड़ पर। तो सोचा अब क्यों ना यहाँ ही से वीडियो को स्टार्ट कर लेता हूँ और आपको भी थोड़ा सा घुमा लाता हूँ। तो फिर चले चलते हैं। तो यहाँ पर अभी नया नया रिसेंट में ही काम हुआ है और यहाँ पर अभी इस तरह से सीढ़ियाँ बनाई है जो कि पहले यहाँ पर नहीं थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपको पत्थर दिख रहे हैं, तो पहले ऐसे ही था पूरा, लेकिन अभी यहाँ पर थोड़ा बहुत काम हुआ है। और मैं उस जगह से आया हूँ अभी, उस रास्ते पर से अभी जा रहा हूँ इधर ऊपर, सबसे ऊपर। तो चंदन मंदन दरगाह है गौस पाक बाबा की। तो आज मैं इंशाल्लाह जाऊंगा ऊपर और मेरे साथ मेरे अब्बा आए हैं और वो अभी थक गए हैं, वो उधर बैठ चुके हैं अब। तो मुझे नहीं लगता अभी अब्बा ऊपर तक चढ़ेंगे, तो मैं अभी खुद ही अकेला जाकर जल्दी से आ जाऊंगा। तो फिर चलिए ज़रा ऊपर से तुमको थोड़ा सा सीन दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैं पहुँच चुका हूँ ऊपर और मैं थोड़ी देर बैठा हूँ यहाँ पर और अभी थोड़े ही आगे दरगाह है, तो वो मैं तुम्हें थोड़े देर में दिखा देता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर हर साल उर्स होता है जो कि अभी अगले महीने होगा इंशाल्लाह। तो हम लोग सब लोग इंशाल्लाह वापस आने की कोशिश ज़रूर करेंगे यहाँ पर। तो तो आप भी अगर आना चाहते हो तो इंशाल्लाह अगले महीने है शायद से, मुझे कंफर्म नहीं पता, लेकिन है अगले साल, अगले महीने ही है, नवंबर में होती है। तो आप भी आना चाहते हो तो ज़रूर आइए और आप भी दुआ मांगिए, इंशाल्लाह आपकी भी दुआ कबूल होगी और मैं इंशाल्लाह आपके लिए भी दुआ मांगूँगा। तो तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, तो वो देखिए, देखते चलिए। तो दोस्तों आप जो ये पत्थर देख रहे हो, तो ये पत्थर देखो, इतने इतने छोटे से पत्थर के ऊपर इतने बड़े बड़े चट्टान बोल सकते हैं आप उनसे, तो इतने अच्छे से बैलेंस करके खड़ी है। तो ये भी एक अच्छा लगता है यहाँ पर आकर देखने के लिए। तो देख सकते हैं आप पूरे ढलान पर है वो भी, लेकिन किस तरह से बैलेंस करा हुआ है। और यहाँ पर जब भी आते हैं ना, तो अभी अगले साल जो भी दर उर्स होगा, तो यहाँ पर जो भी आता है तो इस पत्थर पर जो भी कॉइन या फिर सिक्के कहते हैं ना, तो यहाँ पर ऐसे चिपका दे है, तो वो पता नहीं कैसे लेकिन चिपक जाता है। तो अभी तो मेरे पास कॉइन नहीं है, नहीं तो आपको डेमो दिखाया होता, बट कोई नहीं। तो अब हम चलते हैं दरगाह में। तो ये रही सामने ही दरगाह है, तो चलिए चलते हैं। मैं शायद से आपको अंदर से नहीं दिखा सकता क्योंकि अलाउड नहीं होगा, तो आप बाहर से ही देख लो। और इसके बाद मैं आपको ज़रा थोड़ा सा साइड से भी दिखा दूंगा, जो यहाँ से नज़ारा इतना अच्छा दिखता है। तो आप भी ज़रूर आना चाहोगे और ज़रूर आइएगा और दुआ मांगिएगा। तो दोस्तों मैं दरगाह में से जाकर आ चुका हूँ और मैंने दुआ भी मांग ली है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि कितना अच्छा नज़ारा दिख रहा है। तो यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर बहुत छोटे-छोटे, अगर आपको दिख रहा हो तो देखिए यहाँ पर छोटे-छोटे गांव हैं। और आगे से भी मैं आपको एक दिखाता हूँ चीज़, जहाँ से मैं आया हूँ वो भी वहाँ से रास्ता दिखता है। तो फिर चलिए चलते हैं और इंशाल्लाह अगले महीने मैं भी ज़रूर वापस आऊँगा यहाँ पर, और आप भी आइएगा। तो चलिए चलते हैं। अब मैं जा रहा हूँ वापस क्योंकि मुझे पूरा नीचे पहाड़ उतरना है और वापस घर पर जाना है, क्योंकि अभी थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा।
तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों मैं नीचे उतरना स्टार्ट कर दिया हूँ और मैं यहाँ आपको दिख रहा है ये रास्ता, तो यहाँ से मैं आया हूँ। तो अगर आपको यहाँ पर आना है तो मैं आपको बताता हूँ कि Satara में जब भी आओगे आप तो किसी को भी पूछ लेना कि बनौड़ी गांव कहाँ पर है। तो बनौड़ी गांव तो वो रहा बनौड़ी गांव, तो उसी को लगकर ये सीधा सीधा रास्ता है यहाँ पर आने के लिए। तो आप भी ज़रूर आइए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक छोटा सा लेक है। तो अभी मुझे तो लगता है अभी नीचे उतरने तक थोड़ी सी रात या फिर अंधेरा हो जाएगा, रात नहीं अंधेरा हो जाएगा, तो शायद से मैं वहाँ तक नहीं जा सकता। लेकिन अब मैं नीचे उतरना स्टार्ट कर दिया हूँ। तो आप भी इंशाल्लाह आइए अगले महीने नवंबर में। तो इधर उर्स होता है, बड़ा, इतना बड़ा उर्स होता है कि यहाँ पर बहुत दूर दूर से आते हैं दरगाह पर, कोई दुआ मांगने आता है। तो इंशाल्लाह आपकी भी दुआएं कबूल होंगी। तो आप भी ज़रूर आइए और अपने लिए दुआ मांगिए और और नज़ारों का भी मज़ा लीजिए। तो फिर मैं मिलता हूँ आपको नीचे थोड़ी देर बाद। अभी देखता हूँ कि अब्बा मेरे कहाँ बैठे हैं। मुझे लगता है वहाँ नीचे बैठने के लिए जगह की है, तो शायद से वही होंगे। तो अब चलिए चलता हूँ मैं नीचे। तो दोस्तों मैं नीचे आ चुका हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे अब्बा खड़े हैं और वो जगह जो है वो ऐसे ही नज़ारा देखने के लिए, थोड़े देर के लिए आराम करने के लिए बनाई है। तो आप यहाँ पर बैठ भी सकते हैं, थोड़े बहुत फ़ोटो शूट भी कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ से जाऊँगा घर पर अभी और फिर थोड़ी देर से निकल जाऊँगा यहाँ से। तो ये दोस्तों आपको ये जो दिख रहा है ये अभी अभी नया बनाया है। तो आप यहाँ पर नीचे बैठ सकते हैं और ऊपर यहाँ से ऊपर नज़ारे का मज़ा ले सकते हैं और थोड़ा बहुत फ़ोटोशूट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आगे भी थोड़ा सा बनाया है और इधर ऊपर भी बनाया है।
तो अभी थोड़ा बहुत और अच्छा लगेगा, लग रहा है। और अगले महीने उर्स है तो अगले महीने और भी अच्छा लगेगा क्योंकि ज़्यादा पब्लिक होगी तो और भी मज़ा आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से कितना अच्छे से बनाया है बैठने के लिए। और यहाँ पर अभी और काम बाकी है, इंशाल्लाह हो जाएगा वो भी काम पूरा। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा से बैठने के लिए बनाया है और यहाँ से नज़ारों का मज़ा भी ले सकते हैं। तो मैं अब मिलता हूँ तुमको सीधा नीचे वहाँ पर जहाँ पर मैंने बाइक खड़ी की है। चलिए तो दोस्तों मैं नीचे आ चुका हूँ। अगर आपको ये छोटा सा व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इंशाल्लाह मैं ऐसे ही व्लॉग बनाता रहूँगा और आपको भी मेरे साथ थोड़ा सैर कराता रहूँगा। तो मैं मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।